नमस्कार दोस्तों मैं हूँ विनोद और आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वारे हैं कि आप किस तरीके से परचेज वाउचर की एंट्री पास कर सकते हैं विदाउट इन्वेंट्री अब ये इन्वेंट्री क्या होती है इसके बारे में मैंने डिटेल वीडियो पहले भी बनाई हुई है आप आई बटन पर जा करके इसे देख सकते हैं इस वीडियो में हम आपको पांच एक्जाम्बल के मात्यम से समझाएंगे कि आप किस तरीके से परचेज वाउचर की बटन के नाम दे दिया है विडाउट इन्वेंट्री एज वाउचर मोड और इसके बाद हम यहाँ पर एंटर पैस करेंगे आपके साब हमने काफ़ी सारी details आप से मांगी जा रही हैं तो यहाँ पर हम tax section वाले part पर आएंगे और यहाँ पर हम GST को fill करेंगे क्योंकि हमारे पास जो questions है उसमें GST भी included है तो यहाँ पर हमें GST के taxes भी add करने पड़ेंगे तो इसलिए हमें regular SEZ के बारे में मैं आपको बाद में बताऊँगा फिलाल हम यहाँ पर regular को select करते हुए नीचे की तरफ आ जाएंगे यहाँ पर आपको अपना GST number fill करना होगा तो यहाँ पर हम एक randomly कोई भी GST number fill कर लेते हैं GST number को fill करने के बाद यहाँ पर आपको enter press करना है, enter press करने के बाद जब आप नीचे आएंगे तो यहाँ से आपसे पूछा जाएगा कि आप अपनी GST R1 को का file करना चाहते हैं, monthly या फिर quarterly तो यहाँ पर हम monthly को select करते हुए enter enter करके से यहाँ पर save कर देंगे और इसके बाद यहाँ पर हम control A press कर देंगे control A press करते ही आप देखेंगे हमारी company यहाँ पर create हो चुकी है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारी company create हो चुकी है तो यहाँ पर हम चलते हैं अपने questions की तरफ तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा जो पहला question है उसमें लिखा है कि कवल से हमने 45,500.35 रुपीज का एक सामान खरीदा है जिस पर हमने 18 प्रतिशत का intra-state tax पे किया है अब यह intra-state tax क्या होता है, intra-state tax क्या होता है इसके बारे में भी मैंने detail वीडियो बनाई हुई है इस वीडियो का link भी आपको description में मिल जाएगा आप वहाँ सही से देख सकते हैं इसके वद आप देख सकते हैं आप लिखा है कि जो की इसी amount में included है वस्तु की जानकारी हमारे पास नहीं है क्योंकि छोटी या बड़ी बहुत सी वस्तुएं हमने यहाँ पर खरीदी है यानि कहने का मतलब सीधा यह है कि इस question में हमारे पास सामान की कोई भी information नहीं है यानि कि हमने कौन सा सामान खरीदा है कितनी quantity में करीदा है कितनी rate का करीदा है वो कोई भी information हमारे पास नहीं है हमें केवल एक amount दे दिया गया है यानि हमें total amount यहाँ पर दे दिया गया है कि 45,500.35 रुपीज का हमने total amount खरीदा है जिसके आने 18% का GST पे किया है इसकी entry अगर आपको अपनी tally में करनी होगी तो किस तरीके से आप इस entry को कर सकते है आईए देखते टैली मेंटर होने के बाद यहाँ से जाना है आपको सीधे vouchers में vouchers में आने के बाद यहाँ पर हमें mode change करना होगा तो mode change करने के लिए यहाँ पर आपको प्रेस करना होगा control plus H Ctrl प्लस एजसी आप प्रेस करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपके सामने यहाँ पर तीन मोड आपको दिखाई देंगे सबसे पहला जो मोड है आपका वो है आइटम इन्वोईस आइटम इन्वोईस के अंदर आप अपने आइटम की एंटरी पास कर सकते हैं यह आपके पास आइटम की पूरी डिटेल होनी चाहिए कि आपके पास कितनी कॉएंटिटी यह आपने परचेस की है और कितने read का आपने इसको खरीदा है वो सारी detail आपको यहाँ पर fill करनी पड़ेगी accounting invoice के अंदर हम यहाँ पर services को add करते हैं और as voucher के अंदर हम इस तरह की entry पास करते हैं जिसमें हमारे पास कोई भी detail नहीं है क्यानि कि हमारे पास किसी भी item की कोई भी detail नहीं है जिसकी entry हम यहाँ पर as voucher में पास करते हैं तो यहाँ पर हम as voucher को select करते हुए enter pass करेंगे enter pass करने के बाद आप देखेंगे यहाँ पर आपसे supplier invoice number आपसे पूछा जा रहा है तो यहाँ पर आपको अपने supplier invoice number फिल कर दे रहा है तो randomly हम यहाँ पर 101 supplier invoice number डाल देते है enter pass करने के बाद यहाँ पर आपको अपनी purchase date देनी है यहाँ पर हम date को change नहीं करेंगे क्योंकि हम अभी जो tally यूज कर रहे हैं वो educational mode पर यूज कर रहे हैं वो two और buy में confused रहते हैं हमेशा उन्हें सिर्फ debit और credit समझ में आता है क्योंकि उन्होंने gold रूल के हिसाब से debit and credit समझा होता है जिसकी वज़े से वो two और buy में confused होते हैं तो इस वीडियो में मैं आपको दोनों ही तरह से entry pass करना बता हूँगा two और buy की तरफ से भी और debit and credit की तरफ से भी तो फिलाल इस question में हम यहाँ पर two और buy का use करेंगे तो यहाँ पर हमें सबसे पहले party का एक ledger create करना पड़ेगा तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको create का एक option आपको दिखाई दे रहा है आप इस पर click कर सकते हैं और यहाँ तो फिर यहाँ पर alt के साथ c by आप press कर सकते हैं तो यहाँ पर हम alt के साथ c press करेंगे alt c press करते ही आप देखेंगे आपके सामने एक नया interface open हो जाएगा और यहाँ पर आप अपनी party का ledger यहाँ पर create कर सकते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारी party का नाम कमल है, तो यहाँ पर हम कमल की नाम से एक leisure create करेंगे, यहाँ पर type करेंगे हम लोग कमल और enterpress करेंगे, enterpress करने की बाद यहाँ पर आपको उसे under of sendi creditor देना होगा, क्योंकि जब भी हम किसी party से माल खरीते हैं, तो उसे हम under of sendi creditor रखते हैं, क्योंकि यह हमारा देनदार होता है, और जब हम किसी party को माल बेचते हैं, तो उसे हम under of sendi debitor रखते हैं, क्योंकि वो हमारा देनदार होता है, तो इस तरीके से हम यहाँ पर sendi creditor को select करते हुए, enterpress करेंगे, enter interface करने के बाद आपके पास अपनी party की जितनी भी details है उसका address वगेरा आप total details याप एक फिल कर सकते हैं यहाँ पर आप देख सकते हैं हम यहाँ पर same state को select कर रहे हैं हमारा state भी दिन्ली है और यहाँ पर इस party का state भी यहाँ दिन्ली हम select कर रहे हैं ऐसा क्यों कर रहे हैं इसके लिए हम लिए चलते हैं आपको फिर से question में यहाँ आपर आप देख सकते हैं यहाँ लिखा है इंट्रा state text पे यानि कि जो भी वस्तु हमने यहाँ खरीदी है वो same state में हमने खरीदी है वो भी दिन्ली का ही person है जिससे हमने इस course को purchase किया है तो इसलिए हम वहाँ पर दिन्ली को ही select करेंगे यहाँ पर दिन्ली को select करते हुए जैसे हम enter press करेंगे तो यहाँ पर enter enter करके आपको नीचे की तरफ आ जाना है नीची की तरफ आने के बाद यहाँ पर आप अपनी party की सभी details fill कर सकते हैं फिलाल हम यहाँ पर कोई भी detail fill नहीं कर रहे हैं यहाँ पर हम select करेंगा registration type में regular और इसकी बाद आपके पास अगर उसका gst number है तो यहाँ पर आप fill कर सकते हैं तो यहाँ पर हम इसका gst number fill कर देते हैं gst detail को fill करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ से आप से पूछा जा रहा है कि set additional gst detail क्या आप इसकी additional details को fill करना चाहते हैं तो यहाँ पर आप इसी नू रख सकते हैं फिलाल हम इसे यहाँ पर yes करने हैं Yes करने के बाद यहाँ पर आपको enterpress करना है, enterpress करने के बाद आप इसे यहाँ पर save कर दीजे, particle ledger create करने के बाद आपको यहाँ पर enterpress करना है, enterpress करती आप देखेंगे, आपसे यहाँ पर काफी सारी information मांगी जा रही है तो यहाँ पर आप अपने receipt note number यहाँ पर type कर सकते हैं यहाँ जो भी आपने receive हुगी है उसका एक note number होता आपके invoice के ओपर उसे आपको यहाँ पर fill करना होगा तो यहाँ पर हम randomly कोई भी एक number type कर देते हैं type करने के बाद date यहाँ पर यहाँ पर अपने आप ले लेगा इसके बाद आपको यहाँ पर enterprise करके आगे की तरफ आजाना है यहाँ पर सिफ document number आपको type करना है याँ तो randomly हमने कोई भी number type कर रखा है dispatch through किस चीज़ के through dispatch हुआ है तो वो आप यहाँ पर fill कर सकते हैं संत नगर और इसके बाद आपसे पूछा जा रहा है कि carrier agent name याँ आप अपने agent का नाम बताईए जिसने सावान को ला करके आपके पास जिल्वर किया था तो randomly हम यहाँ पर कोई भी नाम type कर देते हैं जैसे मालिजम ने यहाँ पर more type कर दिया और इसके बाद यहाँ पर आपको अपना building yeah landing number यहाँ पर type करना होगा इसके बाद आपको यहाँ पर motor vehicle number डालना होगा जो truck आपके पास deliver करने सामान आया था उसका गाड़ी का number आपको यहाँ पर type करना होगा तो randomly हम यहाँ पर कोई भी number type कर लेते हैं सबी details को fill करने के बाद है यहाँ पर आपको enter back करना है enter back करने के बाद आप देखेंगे, आपकी party की पूरी details आपको यहाँ पर दिखाए देगी यहाँ पर भी आपको enter एंटर करके सीधे यहाँ पर save कर देना है, place of supply में आपको यहाँ पर दिल्ली ही रखना है और उसके बद आपको यहाँ पर enterprise करना है enterprise करने के बाद आपको यहाँ पर amount डालना है कि कितने amount पापका जो goods था वो कितने amount का आपने purchase किया है वो amount यहाँ पर आपको fill करना होगा तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा जो amount था वो था 45,500.35 रुपीस का तो यह amount हम यहाँ पर fill कर लेते हैं आप देख सकते हैं हमने amount को यहाँ पर fill कर दिया है fill करने के बाद जैसे में आपर enter pass करेंगे तो यहाँ पर आपको रखना है new reference अब यहाँ पर मैं आपको बता दूँ कि यहाँ पर आपको new reference इसलिए रखना है क्योंकि जब भी आप किसी party से कोई भी नई entry pass करते हैं तो यहाँ पर आपको new reference ही रखना होता है के लावा method of adjustment की मैंने वीडियो बनाई हुई है इसमें मैंने इन चारो options को cover किया है कि किन किन options का क्या क्या use होता है तो उस वीडियो का भी link आपको यहाँ पर मिल जाएगा आप उसे भी देख सकते हैं अप एंटर प्रेस करके नीचे की तरफ आएंगे यहाँ पर अगर आप due date कोई देना चाते हैं तो due date यहाँ पर दे सकते हैं फिलाल हम यहाँ आप due date नहीं दे रहे हैं हम सिधे एंटर प्रेस करके आगे की तरफ बढ़ जाएंगे जब यहाँ पर आपको buy में एक leisure create करना पड़ेगा purchase का तो यहाँ पर यहाँ तो आप alt c कर सकते हैं और यहाँ तो फिर right side में जो create का option आपको दिखाई दे रहा है इस पर आप click कर सकते हैं जैसी हम इस पर click करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं लेजर की window आपके सामने open हो जाएगी और यहाँ पर आपको एक leisure create करना है purchase account का तो purchase account लिखने के बाद हम यहाँ पर enter pass करेंगे और इसे under of डाल देंगे purchase account के और इसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे आपके सामने काफी सारी options आपको यहाँ पर दिखाई देंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं type of leisure आपसे पूछ रहा है तो यहाँ पर इसे not applicable रखेंगे तो इसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर आपसे पूछ रहा है कि including as accessible value calculation तो यहाँ पर आप क्या रखना चाहते हैं तो फिलाल हम यहाँ पर GST को रखेंगे GST रखने के बाद यहाँ पर आप goods को select कर सकते हैं क्योंकि हम जो सामान खरीद रहे हैं goods है कोई service नहीं है तो यहाँ पर हम goods को select करेंगे goods को select करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर आपसे method of calculation में आपसे पूछ रहा है कि based on quantity याँ आप जो इसका calculation करना चाहते हैं क्या quantity के इसाप से इसका calculation करना चाहते हैं या फिर base of value तो हम यहाँ पर select करेंगे simply save कर देंगे save करने के बाद आप देखेंगे आपके सामने इस तरीके का interface open होगा जिसमें आपसे पूछा जा रहा है कि आपका name of item, quantity, rate, paramount तो basically हमारे पास यह कोई भी detail नहीं है तो यहाँ पर आपको simply enterprise कर देना है enterprise करती है आप देखेंगे debit side में आपका total amount यहाँ पर दिखाई दे रहा है 45,535 रुपे और credit side में भी आप देख सकते हैं यानि कमल की side भी आप देख सकते हैं 45,535 रुपे दिखाई दे रहा है लेकिन इसके इंदर हमने text भी pay किया है जो कि इसी amount में include है तो यहाँ पर हम text को कैसे identify करेंगे तो उसके लिए मैं आपको बता देता हूँ उसके लिए सबसे पहले हम वापस से अपनी question की तरफ बढ़ते हैं यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा जो text था वो यहाँ पर 18% का text था तो इसके लिए या तो आप यहाँ पर calculator का use कर सकते हैं और या तो फिर tally में जो calculator दिया गया है आप उसका use यहाँ पर कर सकते हैं तो यहाँ पर मैं आपको बताता हूँ कि अगर आप tally के अंदर खुद का calculator use करना चाहते हैं तो उसे आप कैसे activate कर सकते हैं उसके लिए आपको amount को select करते हुए यहाँ पर आपको alt के साथ c press करना है जैसे अब यहाँ पर alt के साथ c press करेंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पर आपका calculator open हो जाएगा और उसके बाद आपको यहाँ पर जो भी calculation आप करेंगे वो automatically enter press करते ही यहाँ पर value automatic represent हो जाएगी यानि कि वैसे जो हम calculation करते हैं उसमें amount हमें वहाँ पर खुछ से type करना पड़ता है बट यहाँ पर वो भी calculation हमें यहाँ पर करेंगे वो calculation enter press करते ही यहाँ पर अपने यहाँ पहुँच जाएगी चले आपको दिखाता हूँ जैसे माल लिजे हमारे पास total value है 45,500.35 पैसा अब इसका हमें निकालना है 18% तो यहाँ पर हम multiply करतेंगे 18% से और 18% से multiply करने के बाद जैसे हम enter press करेंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पर purchase amount के अंदर हमारे सामने वो value अपने आप represent हो गई है लेकिन हमें यहाँ पर 8,190.06 पैसा जो आपको दिखाई दे रहा है यह यहाँ पर purchase amount में नहीं रखना है बलकि हमें 45,500.35 पैसा में से इतना amount माइनस करके जो amount बचेगा वो amount हमें यहाँ पर type करना होगा तो इसके लिए भी आप यहाँ पर इसी तरीके से calculation कर सकते हैं तो इसके लिए भी आप यहाँ पर आसानी से इस तरीके का calculation कर सकते हैं मैं आपको calculator के माध्यम से इसको समझाता हूँ ताकि आपको इसे समझने में बहुत ही आसानी रहेगी जैसे मालीजे हम यहाँ पर calculator open कर लेते हैं calculator open करने के लिए आपको window plus r press करना है और यहाँ पर आपको type करना है c a l c जैसे आप c a l c type करके enter press करेंगे तो आप देख सकते हैं आपके सामने यहाँ पर calculator open हो जाएगा इसके बाद हम यहाँ पर हम total amount ले लिते हैं तो आप देख सकते हैं वही same value हमारी यहाँ पर represent हो रही है अब इसके बाद हमें क्या करना है हमें total amount में से इस value को minus करना है तो हम यहाँ पर इसे clear कर लेते हैं clear करने के बाद हम वापस से 45,500 रुपे को select करके 0.35 पैसा minus 8,190.06 को यहाँ पर minus कर देख सकते हैं यहाँ पर हमारा जो amount आया इस amount को हमें यहाँ पर purchase value में रखना होगा तो इस वाली amount को हमें यहाँ पर purchase value में रख लेते हैं तो backspace दबाने के बाद जैसे आप इस पर वापस से जाएंगे और यहाँ पर आप अपनी value वापस से type कर दीजिए value को type करने के बाद जैसे अब यहाँ पर enter press करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर buy में आपको अपना text session part add करना पड़ेगा याँ आपको text लगाना पड़ेगा तो text के लिए हम वापस से यहाँ पर enter press करेंगे enter press करने के बाद यहाँ पर आपको एक laser और create करना पड़ेगा तो यहाँ पर हम press करते हैं वापस से alt c और alt c press करने के बाद यहाँ पर आप अपना text add करिए जैसे बाली जहां में यहाँ पर सबसे पहला text लगाएंगे c gst का अब c gst, s gst, i gst यह सब होते क्या हैं इसके बारे में भी डिटेल वीडियो पहले भी बना चुका हूँ आप आई बटन पर जाकर के वहाँ से देख सकते हैं फिलाल इस वीडियो में हम केवल gst को लगाना आपको बता रहे हैं तो यहाँ पर हम c gst को select करते हुए enter press करेंगे और जितना भी हमारा taxation part होता है वो तोटली जाता है duties and taxes के अंदर तो यहाँ पर हम d press करेंगे, d press करते ही आप देखेंगे यहाँ पर duties and taxes आपको दिखाई देगा इसको select करके जैसे आप यहाँ पर enter press करेंगे तो enter press करते ही यहाँ पर आपके सामने type of duty text आपको दिखाई दे जाएगा जिसके अंदर से आपको यहाँ पर select करना है GST GST को select करने के बाद जैसे आप यहाँ पर enter press करेंगे यहाँ पर आप देख सकते है टेक्स के आपको यहाँ पर चार्ड टाइप आपको दिखाई देंगे जिसमें IGST है, CGST है, SGST है और UTGST है और इसके बाद यहाँ पर देखेंगे SES भी आपको यहाँ पर दिखाई देजाएगा तो मैं आपको एक बार क्लियर कर देता हूँ कि CGST और SGST कब लगता है और IGST कब लगता है देखें, CGST और SGST तब लगाए जाता है जब आपका गुड्स सेम स्टेट में खरीदा या बेचा जा रहा हूँ जैसे माल लिजे कोई भी गुड्स दिल्ली में मैंनिफेक्चर हुआ और दिल्ली में ही उसकी सेल हो रही है तो उसके उपर दो टेक्स लगेंगे CGST और SGST इसके बाद IGST लगता है आपका इंटर स्टेट यानि कि अगर आप अपने स्टेट के अलावा किसी ओधर स्टेट में आप कोई भी गुड्स परचेज या सेल करते हैं तो वहाँ पर आपका लगेगा IGST अब जैसे माल लिजे यहाँ पर CGST और SGST का मतलब है तो CGST का मतलब है यहाँ पर Central Goods and Service Tax और SGST का मतलब होता है State Goods and Service Tax यहाँ पर आप देखेंगे हमारा जो टोटल टेक्स है वो यहाँ पर इंटर स्टेट है यानि सेम स्टेट में हम अपने टेक्स को लगाएंगे और टेक्स की जो परसंटेज है वो यहाँ पर 18 परसंट है तो यानि कि आदा टेक्स जाएगा Central Government के पास और आदा टेक्स जाएगा State Government के पास इसके बाद आप देखेंगे SGST के साथ साथ आपको यहाँ पर UTGST भी दिखाई दे रहा है UTGST का जो मतलब है वो है Union, Territory, Goods and Service Tax अब यह कब लगाया जाता है तो यह बिसिकली तब लगाया जाता है जब आपका State केंदर शासित प्रदेश हो यानि कि जैसे हमारे इंडिया के अंदर 8 केंदर शासित प्रदेश है जिसके अंदर CGST के साथ आपका UTGST लगाया जाता है अब इसके बारे में भी मैं आपको detail वीडियो दे दूँगा जिसमें आपको ये पता चल जाएगा कि GST, CGST, IGST और SS वगरा क्या होते हैं तो फिलाल हम यहाँ पर select करेंगे CGST और CGST को select करने के बाद आपको यहाँ पर press करना है enter enter press करने के बाद अपनी percentage यहाँ पर type कर दीजे, माली जे हमारा 9% यहाँ पर CGST लग रहा है तो 9 डालने के बाद जैसे में आपर enter press करेंगे तो 9% यहाँ पर automatically आ जाएगा rounding method अभी हमें यहाँ पर not applicable रखना है, अब rounding method क्या होता है, जैसे माली जे कोई भी amount हमारा होता है जिसमें 0.2 पैसा, 0.3 पैसा होता है, तो उसको यह round figure में cut word कर देता है तो इसके बारे में मैं detail video बना चुका हूँ, उसको भी आप देख सकते हैं, हमारी playlist में जा करके हम यहाँ पर not applicableable select करते वे, इसे enter करके यहाँ पर save कर देंगे enter पैस करने के बाद आप देख सकते हैं, यहाँ पर जो total amount हमारा है, यहाँ पर reflect हो रहा है वो हो रहा है 8190.06, यहाँ टोटल amount यहाँ पर represent हो रहा है 18 का 18%, लेकिन हमें यहाँ पर half cgst रखना है और half हमें utgst रखना है, तो उसके लिए हम क्या करेंगे, इसको divide करेंगे 2 से तो वापस से हम क्या करेंगे, alt के साथ c press करेंगे, alt c press करने के बाद यहाँ पर हम value type करेंगे अब इसके बाद आपको यहाँ पर interface करना है, और आपको यहाँ पर एक और ledger create करना पड़ेगा, utgst का तो यहाँ पर हम चले जाते हैं create वाले section पे, create वाले section में जाने के बाद यहाँ पर हम sgst को create कर लेते हैं तो यहांपर हम टाइप करते हैं SGST, SGST को टाइप करने के बाद यहाँपर enterprise करेंगे, यहाँपर select करेंगे GST, GST को select करने के बाद यहाँपर आप आप देख सकते हैं SGST और UT GST, दोलों ही आपके एक साथ यहाँआपर इन्फलूम दिखाई दे रहे हैं, तो यहां से आपको इस वाले option पो select करना है select करने के बाद यहांपर आपको 9% डालते वहीं यहांपर आपको enter press कर देना है enter press करने के बाद आप देख सकते हैं आप दा balance amount यहांपर आपको दिखाई दे जाएगा नीचे की तरफ अगर मैं आपको दिखाऊँ तो नीचे की तरफ आपका debit or credit side जो भी amount था वो यहांपर equal आपको दिखाई दे रहा है तो इस तरीके से आप teleprime के अंदर without inventory with GST entry पास कर सकते हैं तो इसके बाद यहांपर हम इसे enter enter करके यहांपर save कर देंगे आप चाहें तो यहांपर narration लिख सकते हैं आपने जो भी goods purchase किया है उसके बारे में आप यहां detail दे सकते हैं फिलाल यहांपर हम कोई detail टाइप नहीं कर रहे हैं हम इसे enter करके सीधे save कर दे रहे हैं इसके बाद आप देख सकते हैं हमारा जो दूसरा question है उसमें लिखा है कि हमने मोईस से 15,500 रुपे का सामान खरीदा जिस पर हमने 12 प्रतेशित का interstate tax को भी पे किया है तो यहांपर आप देख सकते हैं यहांपर जो tax की बात हो रही है वो interstate की बात हो रही है यानि IGST की बात हो रही है तो इस question में मैं आपको बताऊँगा कि आपके इस तरीके से IGST से कोई डी goods purchase कर सकते है तो जैसे माली जा हमारी जो party है उस party का नाम है और amount हमारे सामने यहांपर दिखाई दे रहा है तो इसके लिए हम चले जाते हैं अपनी tally screen पर तally पर आने के बाद यहांपर वापस से आपको vouchers में जाना है कि two or buy से किस तरीके से entry pass की जाते है तो यहांपर हम debit credit को लेंगे आप यहांपर हम press करेंगे F12 F12 press करते ही आप देखेंगे यहांपर आप देख सकते हैं आपको एक option दिखाई देगा use credit and debit का और two or buy का इस वाले option को आपको यहांपर select करना है और यहांपर इसे यहांपर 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 प्रेडिट आ चुका है और सेम प्रोसेजर जैसे मैंने आपको बताया था यहांपर आपको as voucher select करना है supplier invoice number में आप यहांपर invoice number टाइप कर दीजे एक्सामपर के लिए हम यहांपर type करते है 102 और यहांपर date अपनी select कर सकते है तो date select करने के बाद हम यहांपर enter उप्रेस करेंगे अब यहांपर आपको एक lever create करना पड़ेगा तो यहांपर उप्रेस करेंगे तो कि हम यहाँ पर नीचे आ जाएंगे, नीचे आने के बाद आपको ध्यान रखना है, यहाँ पर आपको अपना state change करना होगा, क्योंकि यह जो text है हमारा, वो IGST है, तो इसका आपको पता होना चाहिए, कि आपको जो text है, IGST के मादधम से किस state से आपने इसको खरीदा है, तो तो माली जे एक्जापल के लिए हमने यहाँ पर कोई भी जेस्टी नमबर फिल कर दिया है, और इसके बाद हम यहाँ पर एंटर प्रेस करेंगे, एंटर प्रेस करने के बाद आप आप देख सकते हैं, यहाँ पर सेट, अल्टर, एडिशनल, जेस्टी डेटेल का आपको यहाँ पर आप इसे एक्टिवेट करिये, यहाँ पर एंटर प्रेस करिये, एंटर प्रेस करने के बाद यहाँ पर आपको अपना स्टेट सेलेक करना है, यहाँ यूपी सेलेक करना है, और इसके बाद यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है कि इसका पार्टी, अगर वो है तो यहाँ पर yes कर सकते हैं otherwise no तो हम यहाँ पर इसे yes करते हैं yes करते हैं आप देखेंगे इसकी transporter ID या निक जेस्टी नमबर अपने आप यहाँ पर उसे ले लेगा यहाँ पर आपको enter करके यहाँ पर इसे accept करते हैं enter करने के बाद यहाँ पर बाके details भी हम fill कर लेते हैं जैसे माली जी यहाँ पर हमने टाइप कर दिया 102 और यहाँ पर date select करते हुग हम नीचे की तरफ आएंगे reset document number में हम कोई भी number यहाँ पर randomly type कर देते हैं उसके बाद हम यहाँ पर enter करते हैं dispatch through की जगा पर हम यहाँ पर यहाँ पर ले लेते हैं यह वापस से truck truck लेने की बाद जैसे में यहाँ पर enter प्रेस करेंगे destination में हम जगा देते थे लाइक बुराडी और इसके बाद enter प्रेस करते हैं carrier agent name में हम यहाँ पर type कर देते हैं अधित्या अधित्या टाइप करने के बाद यहां पर एंटरपेस करेंगे बेल लेंडिंग नमर, अगर आपके पास है, तो टाइप करतीजिए, मालिजव एग्जाम्पल के लिए, वन चरोट यह टाइप करेंगे, देट सेलेक रते हो यहां पर एंटरपैस करेंगे, गाड़ तो यहां पर आप देख सकते हैं, हमारा आपर आंप 5500 रुपे, नीचे आने के बाद यहां पर आप देख सकते हैं परचेस का हमारे पास पहले सही लेजर बना हुआ है तो हमारे पास कोई भी इंवेंटरी डिटेल नहीं है तो यहाँ पर हम इसे एंटर पैस करके सेफ कर देंगे तो यहाँ देख सकते हैं यहाँ टोटल अमांट हमारा रेपरजेंट हो रहा है यहाँ पर प्रतिशत का टेक्स है तो यहाँ पर हम इसे मुटिपलाई करेंगे बारा प्रतिशत से यहाँ पर प्रसेंट से और जैसे हम आपर ओके करेंगे तो आप देख सकते हैं अरी वैलू यहाँ पर आगे 1860 रुपे यानि कि इस अमांट मेंसे हम 1860 को माइनस करेंगे और बाकी अमांट यहाँ पर हम फिल करेंगे तो इसके लिए हम यहाँ पर इसे क्लियर करते हैं clear करने के बाद यहाँ पर हम type करते हैं 15,500 रुपे जिसमें से minus करते हैं 1860 minus करने के बाद आप देख सकते हैं हमारा जो value बचा है वो यहाँ पर 13,644 रुपे बचा है तो यहाँ पर हम fill कर लेते हैं 13,644 रुपे interface करते हैं आप देखेंगे आप डेबिट side में duties and taxes लेने के बाद यहाँ पर आपको select करना है GST GST select करने के बाद यहाँ पर आपको type करना है IGST और यहाँ पर आपको 12% type करने के बाद interface कर देना है rounding method not applicable रखते हैं आप यहाँ पर इसे save कर दीजे save करते हैं आप देखेंगे यहाँ पर आपको इसे enter करके save करते हैं इसके बाद आप देख सकते हैं हमने दूसरा question भी यहाँ पर solve कर लिया है अब बात करते हैं हम यहाँ पर तीसरे question की तो यहाँ पर आप देखेंगे दीपक से हमने 18,200 रुपे का सामान खरीदा जिस पर हमने कोई भी text amount पे यहाँ पर आपको enter enter करके नीचे आ जाना है under up डाल देना है sendi creditor क्योंकि यह देंदार है जिससे हमने माल को खरीदा है enter enter करके आप यहाँ पर इसे save कर दीजिए कि यहाँ पर आपको सीधे control A press कर देना है क्योंकि यहाँ पर taxation का कोई भी part नहीं है तो यहाँ पर आप इसे control A press कर देंगे तो यहाँ पर आप अपनी पूरी details फिल्ट कर सकते है जैसे मैंने आपको पिछले दो question में समझाया है तो यहाँ पर फिलाल हम कोई भी detail फिल्ट नहीं कर रहे है हम randomly इसको control A करके save कर देना है और यहाँ पर आपको अपना amount type कर देंगे तो यहाँ पर हम type कर लेते हैं अपना 15,500 रुपे का amount enterprise करेंगे यहाँ पर आपको new reference रखना है new reference रखते हुए नीचे की तरफ आपको enterprise करना है enterprise करती है आप देखेंगा debit and printed side में door about यहाँ पर equal हो गया है GST का यहाँ पर कोई भी role नहीं है यहाँ जिस्टी हमने यहाँ पर pay नहीं की है तो इसलिए हम GST को यहाँ पर include नहीं करेंगे हम simple इसे control A करके या फिर enter and enter करके save कर देंगे तो इस तरीकी की entries को भी आप आसानी से कर सकते है इसके बाद बढ़ते हम next question की तरफ इसके बाद आप देख सकते हैं हमारा जो fourth question है उसमें निकाह है cash के माध्यम से हमने 12,500 वरतेगा सामार खरीदा लेकिन हमने कोई भी tax पर नहीं किया अब यहां पर आप देख सकते हैं पार्टी की जगाह पर यहां पर आबारे सामने cash दिखाई दे रहा है तो यहां पर हम पार्टी की जगाह पर क्या रखेंगे cash रखेंगे cash रखने के बाद amount डाल करके हम इसके entry पास कर देंगे यह भी बहुत आसान है हम चले जाते हैं वापस से टेली पर टेली पर आने के बाद यहां पर अपनी supply invoice number डाल दीजे लाइक हमने डाल दिया है यहां पर 104 और enterprise करने के बाद date डालते हैं यहां पर enterprise करेंगे यहां पर आपको cash को select करना है क्योंकि कोई भी party यहां पर नहीं है तो cash को select करने के बाद यहां पर आपको पूरी detail से यहां पर fill कर देनी है अगर आपके पास कोई detail है तो fill कर दीजे otherwise हम इसे यहां पर control ले करके save कर रहे है यहां पर भी हम इसे control ले करके save कर रहे है और यहाँ पर जो भी हमारा amount है, वो amount है पर fill कर लेते हैं, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, हमारा amount है 12500 रुपे, यहाँ पर हम type कर देते हैं, 12500 रुपे, और enter pass करने के बाद यहाँ पर आप देखेंगे, हमारी जो value है, वो यहाँ पर negative में हमें दिखाई दे रही है, क्यों तो इसके लिए आपको cash amount के opening balance में कुछ amount डालना होगा, जिसकी वज़े से आपको यह error represent नहीं होगा, तो उसको आप किस तरीके से कर सकते हैं, मैं वो भी आपको बता देता हूँ, backspace दबा करके आप वापस से cash वाले laser पर आईए, और यहाँ पर आपको इसका ultra open करना है, तो हम यहाँ पर type कर देते हैं, पचास जार रुपे, और उसके बाद हम यहाँ पर enterprise करते हैं, इंटरफेस करते हैं हम इसे यहाँ पर save कर देंगे, save करने के बाद आपको यहाँ पर control A press करना है, यहाँ पर भी control A press करना है, और यहाँ अपर 12500 रुपे आपका amount आ गया और जैसे बाकी का amount detect हो करके बाकी amount यहाँ पर आपको current balance वे represent हो रहें तो यहाँ पर हमें purchase को select करना है select करने के बाद यहाँ पर enter pass करेंगे inventory detail में हम यहाँ पर enter pass करेंगे क्योंकि inventory की हमारे पास कोई भी detail नहीं है इसके बाद यहाँ पर इसे enter एंटर करके 12,230 रुपे की ना तो यहाँ पर किसी party का नाम है और नहीं यहाँ पर cash लिखाए तो ध्यान रहें अगर आपको इस तरीकी का कोई भी question दिया जाता है solve करने के लिए तो उसमें आपको पता होना चाहिए कि अगर किसी party का नाम यहाँ पर represent नहीं है और नहीं यहाँ पर cash दिखाए दे रहे तो by default जो entry हमारी pass की जाएगी वो cash के माध्यम से ही pass की जाएगी तो यहाँ पर आपको party की जगा पर cash रखना होगा जैसे हमने अभी उपर वाली entry pass की है तो चलिए मैं आपको यह भी करके दिखा देता हूँ तहली पर आने के बाद यहाँ पर आपको 105 invoice number टाइप करना है और उसके बाद enter एंटर एंटर करके यह नीचे आ जाएगे यहाँ पर आपको वापस से cash सेलेक करना है cash सेलेक करने के बाद यहाँ पर अपनी पूरी detail फिल कर लीजिए पूरी detail फिल करने के बाद यहाँ पर भी आपको control A प्रेस करना है और यहाँ पर आप अपना amount फिल कर दीजिए तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा जो amount है वो 12,230 रुपए है तो यहाँ पर हम अपना amount 12,230 रुपए फिल कर लेते हैं amount फिल करने के बाद जैसे आप enterprise करेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे purchase का ledger आपको दिखाई देगा आपको सीधे purchase को यहाँ पर select करके enterprise करना है inventory allocations में आपको यहाँ पर enterprise करना है तो 12,230 यहाँ पर आपको दिखाई देगा debit side और credit side दोनों ही balance यहाँ पर equal हो चुका है और इसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारा जो current balance है वो 25,270 रुपए आपको यहाँ पर दिखाई देगा इसका मतलब यह हुआ कि जो भी हम यहाँ पर goods up purchase कर रहे हैं cash के मादियम से वो सारा का सारा amount जो भी हमने opening balance में डाला था उसमें से minus होता चला जा रहा है तो इस तरीके से आप इसे यहाँ पर enter करके save कर सकते हैं तो दोस्तो इस तरीके से आप as watcher की entries pass कर सकते हैं अब मैं आपको इसका balance sheet represent करता हूँ स्कैप करके हम बाहर आएंगे बाहर आने के बाद यहाँ पर हम चले जाते हैं balance sheet पर balance sheet को select करके जैसे में यहाँ पर enter pass करेंगे तो आप देखेंगे हमारे पास यहाँ बैलंस sheet represent हो चुकी है यहाँ पर आप देख सकते है duties and taxes में यहाँ पर minus में आपका amount को दिखाई दे रहा है क्योंकि जो भी हमने goods purchase किया है वो यहाँ पर हमने उसका tax यहाँ पर amount pay किया हुआ है इस वजह से यहाँ पर यह minus में represent हो रहा है duties and taxes को select करके जैसे आप यहाँ पर enter pass करेंगे तो enter pass करती है आप देख सकते हैं हमने जो भी cgst, sgst और igst में जो भी tax हमने यहाँ पर pay किया था उसकी entry हमारी यहाँ पर debit side में आपको दिखाई देगी और उसकी बाद जैसे हम यहाँ पर sale के entry pass करेंगे और जो भी tax हम रेसीव करेंगे उसकी entry हमारी यहाँ credit side में आपको दिखाई देगी तो इसके आप करके हम वापस से बाहर आते हैं यहाँ पर आप देख सकते हैं संडी क्रेटर आपको दिखाई दे रहे हैं यहाँ 76,500 रुपे, .35 पैसे का हमने सामान करीदा है संडी क्रेटर से इस पर जैसे आप enterprise करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारी तीनों parties यहाँ पर दिखाई देगी दीपक, कमल और मोई तीनों से हमने कितने कितने का goods purchase किया है वो आपको यहाँ पर दिखाई दे जाएगा और इसके साथ साथ आप यहाँ पर देख सकते हैं इसका total amount भी आपको यहाँ पर नीचे की तरफ दिखाई देगा इसके बाद, scap करके हम यहाँ पर बाहर आने के बाद अगर हम asset site में जाते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको current assets दिखाई दे रहा है 25,270 रुपे का अब यह 25,270 रुपे क्या है जो हमने cash amount अपने opening balance में डाला का वो amount minus हो करके जितना amount बचा है वो हमें यहाँ पर reflect हो रहा है आप देख सकते हैं आपको purchase में दिखा रहा है कि आपने इतने का goods purchase किया है जिसमें आपका cash भी include है इसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे आपका net loss आपको दिखाई दे रहा है क्योंकि जब भी हम किसी goods को purchase करके अपने pass रख लेते हैं तो वह हमारा loss ही होता है जब तक कि हम उसे sale ना कर लें तो इस तरीके से आप टेली प्राइम के अंदर without inventory voucher entry पास कर सकते हैं अगर आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को like, comment, share ज़रू कीजेगा धन्यवाब